हेलो नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी लोगों के लिए एक नया रिक्रूटमेंट निकल के आ रहा है। CSIR की तरफ से PERMANENT JOB होने वाली है। फ्रेशर कैंडिडेट इसमें ELIGIBLE होने वाले हैं। Without GATE I mean exam के थ्रू ये कंडक्ट कराने वाले हैं। डिटेल से डिस्कस करेंगे किस बेसिस पर सिलेक्शन क्राइटेरिया होगा आपका, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितनी एज ग्रुप तक स्टूडेंट इसमें भर सकते हैं, क्या लास्ट डेट होने वाली है। Each and every expert should be clear in this video. Salary level क्या होगा तो ध्यान से देखते रहना, ठीक है। इत्मीनान से देखो, स्पीड अगर किसी को लग रहा हो भाई साहब बहुत स्लो बोल रहा है ये बंदा, तो स्पीड इंक्रीज कर लेना, कोई डाउट नहीं है, ठीक है। वैसे मैं बहुत तेज़ बोलने की कोशिश करता हूँ, चलो और आगे आपको दिखाता हूँ। देखो पहले मैं एलिजिबिलिटी बता देता हूँ। देखो दोस्त, इसमें बी ई बी टेक वाले स्टूडेंट ELIGIBLE नहीं हैं और इतनी वैकेंसीज हैं, इतनी वैकेंसीज हैं कि आपकी देखते ही आंखों में से आंसू आने लग जाएंगे। भाई साहब इतना बड़ा रिक्रूटमेंट, कहीं गवर्नमेंट करीब ना हो जाए इतने वैकेंसीज दे के। दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। technical assistant की जॉब है, डिप्लोमा वाले स्टूडेंट ELIGIBLE हैं, बीटेक वाला ELIGIBLE नहीं है इसमें। देखो technical assistant, ये देखो, ये देखो 34 वैकेंसीज, 34 वैकेंसीज भर के गवर्नमेंट आपके ऊपर एहसान कर रही है भाई साहब। और लेवल है 6 और 28 साल एज लिमिट होने वाली है आपकी पे लेवल, ठीक है। तो बी बीटेक वाले ELIGIBLE नहीं है तो आप तो भाई साहब अलग ही रहो। वैसे भी कह रखा है गवर्नमेंट ने कि भैया बी बीटेक किसी काम के नहीं है। यहाँ पे देखो पे लेवल एज लिमिट इसकी 28 होने वाली है। कौन सी कौन सी ब्रांच ELIGIBLE है इसकी बात कर लेते हैं। 12 वैकेंसीज हैं आपकी कंप्यूटर साइंस में, उनसे इंटर रिलेटेड ब्रांच। अगर आप लेटरल एंट्री से हो तो भी आप फॉर्म भर सकते हो। डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग के लिए 3 वैकेंसीज हैं भाई साहब, 3 वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं। उसके बाद में फिर इलेक्ट्रिकल की 2 वैकेंसीज, ये देखो। फिर उसके बाद में मैकेनिकल इंजीनियरिंग, इतना डिमांडिंग एवरग्रीन ब्रांच, 3 वैकेंसीज हैं उसके लिए। उसके बाद में फिर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के लिए भी 3 वैकेंसीज हैं, 2 वैकेंसी आर्किटेक्चरिंग के लिए और केमिस्ट्री वालों के लिए भी कुछ चनासा बांट दिया, 3 वैकेंसीज उनके लिए भी हैं। ऐसे ही आपकी लाइफ साइंस, केमिस्ट्री, फिजिक्स वगैरह की हैं, ठीक है भाई साहब। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं, क्योंकि इन्होंने इतनी सारी वैकेंसीज निकाली हैं तो सिलेक्शन प्रोसीजर भी बहुत कठिन होने वाला है। अब उसमें क्या होने वाला है, आपका एक स्क्रीनिंग टेस्ट लेंगे जो कि आपका होता ही है एक, और इंटरव्यू वगैरह कुछ नहीं है, केवल आपका एग्जाम कराया जाएगा, वो भी दो दो, ठीक है, 2 एग्जाम कराए जाएंगे, यहाँ लिख रखा है इन्होंने। For those 3 papers, paper 1, paper 2, paper 3, technical assistant के लिए 3 पेपर हैं। Paper 2 and 3 only for the candidate, minimum threshold marks आपको क्वालिफाइंग नेचर के होंगे, ठीक है। अब पेपर का स्टैंडर्ड बता देते हैं। 3 घंटे का पेपर होगा, 200 क्वेश्चन आने वाले हैं उसमें। डिप्लोमा लेवल का आपका पेपर पूछा जाएगा, इंग्लिश हिंदी दोनों में पूछा जाएगा। ओ एम आर बेस्ड पेपर होगा, ऑनलाइन पेपर भी करा सकते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द चांस आपका यही है। अलॉटेड टाइम पेपर 1 के लिए 3 घंटे का, देखो यहाँ पे दे रखा है, उसमें आपकी रीजनिंग होगी। पेपर 2 30 मिनट का है। देखो ये पेपर है एक ही पेपर, लेकिन उसी में आपके सेक्शंस डिवाइड कर रखे हैं। जैसे पेपर 1 में आपका 1 घंटा दे रखा है, उसमें आपको पूछे जाएंगे जो भी आपकी रीजनिंग आती है, उसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। दूसरा टाइम है जिसमें, अ, 30 मिनट का होगा, जिसमें अवेयरनेस आएगी और इंग्लिश आएगी, ठीक है, 1 नेगेटिव मार्किंग होगी इसमें, और ये मेंशन कर रखा है। फिर तीसरा पेपर होगा जो भी आपकी टेक्निकल डोमेन है उससे रिलेटेड। टोटल मिला के आपके 200 क्वेश्चन होंगे 2 घंटे में, ठीक है। आई थिंक इतना क्लियर हो चुका है। यही है आपका एज रिलैक्सेशन, वो आपको देखने को मिल ही जाएगा। ओबीसी ईडब्ल्यूएस को नहीं मिलेगा, ओबीसी एस सी एस टी को, ठीक है, तो इनको मिल जाएगा। और इसमें क्या इंपॉर्टेंट बात है, देखो लास्ट डेट आपकी होने वाली है सत्रह जनवरी। तो जो भी भाई बंधु मित्र गढ़ दोस्त जो भी भरना चाहते हैं, इसमें पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, वो सत्रह जनवरी से पहले जरूर फॉर्म फिल कर देना, वरना ये आपको एक दिन भी नहीं बढ़ाएंगे, ठीक है। अप्लाई कैसे करना है वो नहीं मैं बताऊंगा, वो आप कर ही सकते हो। और एप्लीकेशन फ़ीस सबमिट करने की लास्ट डेट उन्नीस जनवरी होने वाली है। और जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो दोस्त आपकी पाँच सौ रुपये है, क्योंकि वैकेंसीज इतनी ज़्यादा मात्रा में तो फीस भी आपसे ज़्यादा लेना ही बनता है इनका, ठीक है। तो भाई साहब बताऊं क्या, मतलब गुस्सा आ रहा है, इतनी कम कम वैकेंसीज बहुत निकाल रखी हैं, लेकिन क्या ही कर सकते हैं। Candidate are required to pay application fees of five hundred rupees, ठीक है। और S C S T P W D women candidate को कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरा इन सभी कैटेगरी और वुमेन से स्पेशल रिक्वेस्ट है, दोस्त मित्र यार भाई बहन, आप जरूर से जाके फॉर्म फिल करना, जिससे कि इन पर बर्डन पड़े, ठीक है। और आप कैसे भरना है वो आपको मैं नहीं बताऊंगा भाई साहब, आप भर लोगे यार, आप डिप्लोमा होल्डर हो, ठीक है। तो इतना ही है, इसमें डिप्लोमा कैटेगरी आपकी होनी चाहिए, मतलब आपकी जो एलिजिबिलिटी है उसमें डिप्लोमा होनी चाहिए। अगर आप लेटरल एंट्री से हो, जैसे आईटीआई कर रखी है या फिर ट्वेल्थ के बाद में अगर आप एडमिशन लेते हो तो वो वाले स्टूडेंट भी एलिजिबल हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि आप लेटरल में हो तो आपको एलिजिबल नहीं होगे, इन्होंने मेंशन कर रखा है। टोटल चालीस पोस्ट होने वाली है, वैसे पहले दिखाई दिया है थर्टी फोर, और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सब कुछ मेंशन है, भर जरूर देना जो कोई भी एलिजिबल है, ठीक है। वैकेंसीज कम है लेकिन भरना आपको पॉजिटिव रहना है, ठीक है। आई थिंक आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई है जो मैं देना चाहता था। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।